किसानों को बदनाम करने पर तुली मोदी सरकार ट्रोल आर्मी और एंकरों के द्वारा किसानों पर हो रहा प्रहार श्रीशी रविशंकर के बयान भी किसानों के खलाफ वाजपेई जी के आदर्शों को भूल गई है बीजेपी आटल विहारी वाजपेई ने किया था किसानों के आंदोलन का समर्थन ना जाने सरकार को किसानों से क्या डर है कि पहले कीले बिछाई गई और अब ट्रोल आर्मी के द्वारा उनको बदनाम करने की साजिश रची जा रही है जब मोदी जी सत्ता में नहीं थे तब वो किसानों के लिए बड़ी-बड़ी बाते करते थे लेकिन जब सत्ता हाथ में आई तो किसानों से बात करने के बजाए दुबाई चले गए क्योंकि वहाँ भी हिंदुत के एजेंडे को हवा देनी थी पीम नरेंद्र मोदी सहित बीजेपी के तमाम नेता कॉंग्रेश सरकार में मस्पी का मुद्दा उठाया करते थे और वादा करते थे कि हमारी सरकार आएगी तो पुरे देश में एक दाम पर फसल बिगेगी मस्पी का कानून बनाया जाएगा इन सब के बाद भी जब मन नहीं भरा तो बाबाओं को भी उसी सिस्टम में शामिल किया गया है जो किसानों को बदनाम कर रहे हैं श्रीशी रविशंकर ने किसानों पर कटाक्ष करते हुए एक पोस्ट किया है जो उन्हें ही पूरी तरह एक्सपोस्ट करता है कॉंग्रेस सरकार में इनका स्टेंड क्या था और आज क्या है श्रीशी रविशंकर लिखते हैं किसानों का एक छोटा सा हिस्सा पूरे देश पर हुकुमत नहीं चला सकता जूटे वादों से आकर्शित करके भारत की बढ़ते रवस्था में किसी को बाधा नहीं डालनी जाएगी तो ये श्रीशी रविशंकर का किसानों पर कटाक्ष था आप आंदोलन करके भारत की अर्थववस्था में बाधा मत डालो लेकिन महोदे जरा ये बताईए देश के किसान खुशहाल होंगे अगर किसानों को MSP का लाब मिलेगा तो देश के अर्थववस्था आगे बढ़ेगी या पीछे जाएगी दरसल ये लोग समय के साथ बदलने वाले लोगों में शामिल है और कैसे इन लोगों का स्टेंड बदलता है प्रशान भूशन इसको एक्सपोज भी करते है दो ट्वीट है श्रीशी रविशंकर एक जो उन्होंने किसानों के खिलाफ किया था और एक कॉंग्रेस सरकार के समय का है यानि 15 मार्श 2012 का इस ट्वीट में रविशंकर क्या कहते है जरा देखिए कि जब आप खाना खाएं तो खाना खाने से पहले उन किसानों की खुशहाली के लिए दुआ करें जो आपको खाना प्रवाइड कराते हैं जब देश के किसान खुशहाल होंगे तब ही तो हम हेल्दी होंगे तो जो रविशंकर 2012 में कहा करते थे कि देश का किसान खुशहाल होना चाहिए हम सब को उनके लिए प्रे करना चाहिए आज वही श्री शीरविशंकर कहते हैं कि किसानों को इस तरह का प्रोटेस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि देश की अर्थवस्था में खलल परता है यानि किसानों को अपना सोशल होते देखना चाहिए ये कैसा लॉजिक है ये एक छोटा सा हिस्सा प्रोटेस्ट कर रहा है क्योंकि पंजाब के किसान MSP के महत्तों को बेहत अच्छी तरीके से समझते है सरकार ने वादा किया था किसान अपने हक की आवाज उठा रहे ये कौन सा लॉजिक हो जाता है कि देश के एक बड़े हिस्से किसान सोशल को अपनी तख्दीर मान बैटे है आवाज नहीं उठा सकते अगर धर्ब की राजनीत में वो अपने हक की आवाज उठाना भूल गए हैं, अपने सोशल को उन्होंने तखदीर मान लिया आए, तो क्या जो सच है, जो यथार्थ है, वो जूट बन जाएगा, यथार्थ नहीं रहेगा, कि देश के जादातर राज्जों में किसानों को MSP नहीं मिलती है, जो हरियारा पंजाब की किसानों को खीमत मिलती है, देश के जादातर राज्जों में उससे कम कीमत पर गेहों और धान खरीदा जाता है, तो जब किसान अपने सोशल के खिलाप आवाज दे उठा सकते, तो क्या एक छोटे से हिस्से किसानों को भी सोशल पर आवाज उठाने का अधिकार नहीं है, ये बात होनी चाहिए कि जो किसानों का मुद्दा है, वो सही है या खलत है, MSP का वादा प्यामोदी ने किया था कि नहीं किया था, बस इस बात का चवाब इस एको सिस्टम को देने की बजाए किसानों को बदराम किया जा रहा है, प्रोटेस्ट कर रहें किसानों के खिलाब ऐसे दमन पर पूर पूरप्रधान मंत्री अटलवियारी वाजपेई का ये बयान उन लोगों को जरूर सुनना चाहिए, जो किसानों को बदराम कर रहे हैं, सुनिये। अगर किसानों को दबाया गया, अगर किसानों खिलाब हिंसा का इस्तमाल किया गया, तो हम भी मैदान में उतर जाएंगे। शलवियाओन में उतराम मेंटे में जना ज totally मはは झाएंगी दर जर जराम को दो सी